तो हेलो गाइस गुड मॉनिंग कैसे हो भी आप सब लोग आयो आप सब लोग बढ़िया होँगे एग फिट होगे मैं भी मासत हूँ स्वासत हूँ तो हो गई एक नए दिन की शुरवाद और नए दिन की सुरात कसंद मैंने बिलोग की सुरवाद कर ली है और अब इस वह के बज रहे हैं साड़े साथ तो मौसम की बात करें तो यहां का मौसम कल साम से कंटिन बारिस लगी हुई है और अब भी भी बारिस लगी वह यह बीड़ी है तेज बारिस थो थो ठोड़ा बंद हो चुका है तो दिखाते हैं आपको यह का मौसम यह देखिए अब देख सकते हैं और यहां के बात बताता हूं मैं आपको यहां जब भी बारिस होती है तो जहां मैं रहता हूं यहां जो अगिरा है वह तो सारे बंद पर बंद हो रखें तो उसके वाझे से जो पानी होता है च्छड़कों में पूरा भर जाता है मतलब पूरे घुटनें तक पानी आजाता है गर आप लोग सब्सक्राइब जाता है जैसे कि यहां का मौसम देख सकते हैं आप लोग तो दोस्तों इसकी साथ सुरुबात करते हैं और बिलोग को लगते हैं और आप लोग में कंटीनियू बनिay रही है और आप लोग कमेंट में जरूर बताना कि आप लोगों के यहां बारिश लगी है कल से क्योंकि यहां दरदुन में कल से तो highlight जाशारी कर रखा था Кाफी 3 बारिश की संहरोना व्यक्त की गई थी तो कल से तो बारिश कंट्रील लगी है और अभी तक हलकी बॉल्ट भूरी अब देखो डेख सकते हैं फिर से दोबरावार शुरू ओगी है। मौसम तो बड़ा ही प्यारा हो रह robust यहां तो मौसम तो बड़ा ही प्यारा हो रहा है यहां का के जासी कि आमने सम्णों के सकते हैं बिलकुल हर्याली ही अचाय हो इता के अग इस पेड को कहते हैं नेमबू और इसे गड़वाली भासा में कहते हैं लिमू आप लोग मुझे कमेंड करके बताना आप लोगों के यहां होता है यह अगर कोई गड़वाली भाई मेरा देख रहा होगा तो आप लोग मुझे कमेंड करके बताना कि आप लोगों के यहां होता कि दरदुन में नेंबू इतने बड़े नेंबू होते हैं और देख लीजे यह तो हीजी आएं आज यह बड़े नियोन एट के सुझे टो है तो कि इस तो बारीने का मज़ा ऑन्जाई कुछ अलग है कि बारिच भी हो रही है और मैं बारिच में enjoy कर रहा हूँ तो रोराइं तो कि चलते हैं और फटा फट रेडी होते हैं नास्ता Eğer गर데ना करते हैं सक्के बाएं फिर कोचिंग के ओर हुस्हां है कि यहां से कोच्वि बिन्यूर है तो काइम वहां पर तो करेंückे चार्ट वेक मुझे तो जी एक जोन से किसमर मोरा है किसम plugging के लिए है नाम ने कैसा कीम कोचिंग कीज घान सब्सक्राइच के लिए घान किसमर विए हम जोन के लिए किसमर कोचिंग के लिए रडी ह後怎麼辦 सब्सक्राइब करना पड़ेगा जब तक वाइट करना पड़ेगा उसके बाद चलते हैं कोचिंग के लिए किया तो चलो कोई नहीं तब तक थोड़ी बहुत आपसे बातें कर लेते हैं तो सॉक्राइब करें हमारे किस्मत भी है खिंक हम जैसे रादी आज पर मतЭल हैं तब कोचिंग के लिए निखली थी तब तक चैक परोझें तोल के बारिस पर फैसे अक हमस रही है म competis जैसे किसेरा के लोग कर करके पाइब हर के रहा है तो देख़कल तो काफी तेज बारिष लागी हुई है nuovo कोई कुर mean अब एक मेरा चाता भी अंदर ही चूड़ गया किसी दोस्त के रूम के अंदर चूड़ गया मेरा चाता तो अब मुझे आज भिखते वे जाना पड़ेगा कोचिंग के लिए तो कोई नहीं मिलते हैं आपको थोड़ी दिर में कोचिंग में और निकलते हैं कोचिंग के लिए और कोचिंग जाने से पहले हर हर महाधीब ब्ले नत कर नाम लेना जरूरी है तो निकलते हैं कोचिंग के लिए बात मैं कर रहा था कि यहां पुरा पानी भर जाता है आप दोग देख सकते हैं आज तो बहुत ज्यादा पानी भर आया और काफी आगे तक पानी भर हुआ है देख तो अरे भाई इधर से तो जाएं जाएं जाएगा जो पत्थर रखेती साइट को आस तो भी देख सकते हैं आप लोग ओ तेरी तो आस तो पत्थर भी ने दिख रहा है मुझे बिलकुर भी नहीं साइट से लगा रहा था था बारिस की टाइम पर यहां बर जाता ना पूरा पानी देख सकते हैं आप लोग कुला पानी भरावाए तरुम भाई ओ बहने दिखा तो ठीखा भाई अलका थी अलका सा थी तो और भाई भाई है कि है आट अब आड़े अ कि यह वारिस नहीं तो पणकर कर डाला तो हाई बहुत पारिस हो रही है कर दिया और पानी ने लग है और निकलते हैं मैं भीग भी रहा हूं और जैसे कि आप लोगों को दिखाता हूं नाली में इतना पानी कभी नहीं रहता है यहां पानी काफी तेज भाह हो यहां काफी ज्यादा ट्रैफिक है जैसे देख सकते हैं मेरे पीछी और रेड लाइट क्रोस करना तो बहुत ही मुस्किल हो जाता है हमें अब वैसे भी आएंस तो बारिष लगी है और मुझे रेड लाइट क्रोस करनी है तो काफी मुस्किल होगा बट खेर कोई नहीं क्रेड अजादा ट्रैफिक क्या ही बता है अब कर में प्रसम सहे बहुत जादा ट्रैफिक है चैंड लुद के अब चुरक्राइट को अब देख लिए आप लोग से एक साइट क्रोस कर दा होरी तो क्षेट दाहिए से निकलने वाले दाहिए साइट चिलिक और रहत है एक उम्मीन के त्राफिक निंट पर हमारी परग। यह पिसे की पड़ाई परोग्म को आप लोगों तो आप इस नंबर पर कॉंटक्ट सकते हैं अच्छा कोचिंग के नाम पर आए यह इसके पड़ाई कोचिंग के नाम पर तो गाई जैसे कि हम कोचिंग्स को अपसा रहे हैं और अभी हल्की धूब लगी हुए है ज्यादा तो नीपर हल्की धूब लगी हुए है बारिस के सम्भावना तो पूरी है अभी जैसे अभी का मौसम होरका है मौसम बिल्कुल किलीन होरका है पूरा किलीन तो नहीं कह सकते लेकिन फिर भी दूप लगी है और मौसम फिर भी क्लीन होरका है और जैसे कि आप मेरे पिछे देख सकते हैं कितने अच्छे बादल लगी है अभी देख सकते हैं बहुत अच् देख सकते हैं कितने अच्छे बादल लगे हैं भी मौसम तब भी खराब है बट बादल बहुत अच्छे लगे हैं और हलके हलकी दोब लगिया है देख सकते हैं आप लोग बादल बहुत अच्छे लगे बढ़े हैं भी आज का विलोग यहीं पर समाप्त करते हैं और आसा करता हूं कि आप लोगों को मेरा विलोग अच्छा लगी तो लाइक करना शेयर करना और सस्क्राइब करना तो मिलते हैं आपको नेक्स विलोग में तब तब के लिए जै देभूमी जै उत्राखंड